हेलो स्टुडेंट्स अच्छा या अत्यंत महत्व पुरुण आनी रिसेंट टॉपिक हाइड्रोजन फुएल कार या वर आपन महिती जानून गिना रहोत कहीं द्यूस आगोदर्स केंद्रिय मंत्री माननिय नीतिंजी गडकरी याननी भारता तिल पहली हाइड्रोजन कार दिल्ली मदे सवंसद भवना मदे लॉंच केली और त्यान अंतर प्रश्ण निर्मान जाले कि ही चालते कशी बरेस मुलनना और इतरानना सुद्धा यह जानून गेची एक इच्छा निर्मान जाले की हाइड्रोजन फुएल कार चालते कशी त्याचा मुले यह वीडियो से प्रव्यूजन आहें यह सारकेज आन्खी कही वीडियो तुम्हाला बगाय चस्तिल तर तुम्ही माझा यूटूब चैनल वरती सब्सक्राइब करूँ शकता माझा यूटूब चैनल चनावा हैं डॉक्टर आशिश विखार त्यास बरवर तुम्ही मजे वेबसाइट ला सुद्धा विजिट करूँ शकता वेबसाइट चनावा हैं www.drvichar.com तर सुरू गरूया हाइडोजन फुएल काल कशाब बद्ध दिनी कार्य करते त्या बद्धल ची माहेती यह चैन्तरंग काये आच्चा यह वीडियो मदे अपन सर्वा तिला प्रस्तावना भगना रहो प्रस्तावने नंतर अपने लहे जानुन गेज़े की हाइडोजन वर चालनारी कार मंजे काय और तला योडे महत्वप्रा का प्राप्त जाले आए के यह यह तियाज बरोगर हाइडोजन वाहया कसा तयार केला जातो है के चान अंदर रह आज़रोजन वाहया तयार कर्ना साथ determ sure last किवा यह बगना रहत कि हचीचालते है एक्चूली हाइड़ोजन फ्वेल सेल किवा हैड़ोजन इंदन सेल चे काarta का रहा आहे तेचान अंतर हाइडोजन इंदन किती शक्ति शाली आहे आणि सर्वाद शियोटी आप लेला ही जानुन गेज़ से हाइडोजन कार साथी सद्ध्यकुंती आवानी उबे आहे सर्वाद पहले यह ची प्रस्तावन आपन जानुन गिऊ तुम्हाला सगयाना महीती है कि वेगळाया पद्धतीचे मारग आज एनर्जी कॉंजर्वेशन साथी वाप पर ले जाता आणि त्याचा उपयोग निसरगाचा नियेवान चा उपयोग करून मानवाने काय केले आपने जीवन अधिक सुखक अगर कसे हुईल तया साथी सातत्यने प्रयतन केले आहे त्याची शुर्वाद अगदी आदीम चाकाच्या शोधा पासुन ते अलिकरच्या सवर उच्छे परन्त तुम्हाला बगाला मेल एनर्जी कॉंजर्वेशन मंजे नॉन कंवेशन एनर्जी सोर्सेस मंजे सोलर एनर्जी सुद्धा याचाच एक भागा सुखक आहे मानशाने स्वताला गति देने साथी आधी इतर प्राण्यान सवापर सुरू केला शुरुवातिला बाईल घोडा इत्यादी सारक्या पाड़िव प्राण्यान वर बसुन त्यानना पढ़वाईला सुरुवात केली नंतर चाक आनी आसारो एक बैठक घातली आनी ती बैठक या प्राण्यानना ओड़ाला लावली ही स्वता अरामाद बसुन एक जागे वरुन दुसरी कड़े जान्या करता बनोलेली प्राथमिक वहान व्यवस्ता होती त्या चम्गुले मानवाचे प्रयादन सारके सुरुवा हेत कि नवीन नवीन टेक्नोलोजीज कशा पद्धतिने अपले सम्बोर एतिल जजशी इतर यंद्रे शोदली गेली तस तसी ही वहान व्यवस्ता अधिकाधिक कारेक्षम आनी आरामदाई बनत गेली आनी आज स्वयन चलित वहाने हाँ जगातिले एक मोठा उद्ध्योग बनला है सर्वस्य जलित वहाने चालोने साथी मोठ्या प्रमनात पेट्रोल डिजेल सारख्या इंधनाची गरत भासते परन्तु सद्ध्या पेट्रोल डिजेल महागले इंधनासा आता अन्यपरहकड़े लक्ष देनी अनिवारे साले आहे या मद्धे CNG आनि इलेक्ट्रिक वानां सा समावेश आहे पेट्रोल डिजल ची उत्पादन होत नाहीं मनुन देशाद पेट्रोल डिजल आ याध केले जाते आनि अपले सरक्या देशाला भारताला पेट्रोल लिन उत्पादन निर्याद करनाएं साथी करना रहा मंजेश ओपेक देशान वरती ओलम मुन रहाव लगता एक इंधन सद्ध्यासे सापडले आहे जे चार चाकी वारान मदे वापरने साथी खुब प्रभावी ठरता है आणि ज्या मुले पर्यावरनाला कुठली हानी पोचत नाई आणि तेचे नावाए हाईडरोजन इंधन माननीय मंत्री श्री नतीन गड़करी यानी नुक्तिस हाईडरोजन वर चालनारी कार सहंसोदे चालवत आनली तेचा बंदर सर्वतर चर्चा होता नापलाला दिस्ते स्वच्छ इंधनावर चालनारी ही कार लोकांचे आकर्षनाचे केंदर बन लिया है पुर्वी चाली रेलवेला वाफे और चालनारी इंजिने जोलडे जात होती पानयाचे वाफे ची प्रचंड ताकत त्यातुन लक्षा ताली इंधन मनुन हाइडरोजन वापर हा या पंतती सारकाचा है पारमपारिक जीवाश में इंधन आने इलेक्ट्रिक वहाने या दोनी पेक्षा हाइडरोजन सरस ठरनार असले ने जगभरात हाइडरोजन कारला मोठा प्रामणावर पसंती दिली जाता है त्या मोठी आता हाइडरोजन है भविश्याती इंदन मरून जगापड़ यह उपाहता है तर हाइडरोजन जालनारी कार भंजे काई आने तेला योडे महत्वका प्राप्त जाले आए ते आता आपन लक्षत ग्यू हाइडोजन कार मदे हाइडोजन इंदन वाप पर ले जाते बहविश्या थे इंदन आटो ओईल शेत्रात क्रांती घड़वेल असा विश्वास सद्या सर्वज रगत और प्रगत शिल देशानना वाटता है पारंपरी कि इंदन आमदे विशारी हरीद ग्रुव वायूंचे मोठा प्रमाण और उस सर्जन होते हाइडोजन पासुन फक्त पाने चीवाफ बाहर पड़ते तर इथे लक्षत घेना सरका है कि हाइडोजन मदून फक्त पाने चीवाफ बाहर पड़ना रहे त्यामदे केंद्र सरकार ने नैशनल हाइडोजन मीशन हाती घेत लिया है नैशनल हाइडोजन मीशन आणि पुडिल पास साथ वर्षया तैवर वीश कोटी डॉलर्स खर्चों करने चीवाजन केले लिया है जग भरात सरवत्रत्स कारबन फूट्परिंट कमी करने चैनल है त्यामदे अमेरिका जपान कुरिया या सरके देशानि हाइडोजन चालना रहा ने कार्स आणि बसे सब्वापर सुरू के लिएा है प्रगत देश आहेत अमेरिका जापान कोरिया या देशान मद्य सद्या हाइडरोजन वर्चालना रहा अनेक कार्स अनि बसे सा वापर तैने अल्रडी सुरू के लिला है कार्बन फूर्ट्प्रिंट बाबत नेट जीरो हे उद्धिष्ट साध्य करने साथी भारत सरकार ने दोनाजार अठ्रा मद्य हाइडरोजन फुल सेल वेहिकल वरील जीएस्टी निम्माने कमी करोन 12 टक्के न वर आनला है पेट्रोल वर डीजर गाड़ायां सा जीएस्टी अजोनी 28 टक्की इतकास है लक्षत गया कि हाइडरोजन वर जालनारे जे वेहिकल से त्यार होती तैचा वर सद्धिया 12 टक्के यवड़ा जीएस्टी आहे और फूट्प्रिंट बंजे जिला आपन बंटो कार्बन फूट बाजारा तेना रहे सद्ध्य पेट्रोल वर डीजर वरती तो जीएस्टी आए तो 28 टक्क्या है त्याज दंतर आपने बहुए है राट्रोजन वाई कसा तयार होतो तीनी मोटा रितिल हाइड्रोजन फूएल सेल चार्ज होतात फूएल सेल या प्रसर्व प्रक्रियत महत्वाची भूमिका बजावतात ते इलेक्ट्रिसिटी आनी उर्जा निर्मान करतात लक्षा दाला सेल बायो मास आनी कुजलेल्या गजर्यातुन मेनारा मीथेन वाई सब्सक्राइडर्य ञत्राइड चन्रिशा निर्मिती लेगो ऊते हैं है चीनी निर्मिती बायो मास पासुन करने वर सरकार्स सेल ब्हर हैं बायो मास की त्याम फिर्जा अंग भाइक्वाचा द सल गीें लग्षा दियाईगंें इन्टनल चान मेीग्रीवाची आनी वापर अपल्याल्प बगाला मिलैं तर नासा ही स्पेस शेटल साथी इंदन मुन्हों सद्ध हाइडोरजन जवापर करते हैं बायो मास पासुन तयार करने तिनार्या है हाइडोरजन सा साथा करने सहस्षक्या है त्याज बरवर तु एका ठिकाना उन दुसरे ठिकानी नेї ने ही श कार कशी चालते hydrogen fuel cell कि वा hydrogen इंधन cell मदे जे घड़ते तेला electrochemical प्रक्रिया मनता the name of the process is electrochemical reaction या मदे hydrogen चा रायसाइनिक उर्जे चे तेला पोड रेडॉस प्रक्रिया मनुशक्तो त्या अभिक्रिये द्वारे थेट विद्यूत आणि यांत्रिक उर्जे रुपांतर होते जे रायसाइनिक chemical energy can be converted into electrical energy और we can say it can be converted also into mechanical energy विशेश विकसित इंदन सेल मदे hydrogen आणि oxygen यांचात प्रतिक्रिया करून हे केले जाते जीवाश में इंदना प्रमाने hydrogen सहसा कुंत्याई नेसर्गिक साथें मदे आढ़लत नाहीं हे नेसर्गिक वायू कि वाइवा बायोमास कि वाँ पाणाने इलेक्ट्रोल इलेक्ट्रोलाइजिंग करून तयार केले जाते भारता मदे टोएटा किर्लोस्कर मोटर या कंपणी ने नुक्तिस इंटरनेशनल सेंटर फॉर आटोमोट्व टेक्नोलोजी या पाईलट प्रोजेक्ट चा भाग बनुन भारता तिल पहिली ओल हाईड्रोजन इलेक्ट्रिक कार मिराई लॉंच के लिए त्या कार चनावाई मिराई कार लक्षन गया आणि कंपणी आए भारते कंपणी आणि टोएटा कंपणी यान से कोलोगरेवेशन हूल टोएटा किलोसकर मोटर कंपणी ने ही कार लॉंच के लिए तोएटा मिरा ही ही जगा तिल पहली हाईड्रोजन फ्वेल सेल इलेक्ट्रिकल वेहिकल आए आणि ती शुद्ध हाईड्रोजन पासुन निर्मान होना रहे बीज कि हम्हे हारम फुल्गसेदां का influentar कारबन ही ह repehen हो मिराया मद थे हैड्रोजन इंदों सेल जी विशेश जमत्रना मशन अलिए यह यह हैड्रोजट्राइट वेहल है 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 हैड्रोजन वैल टैंक है यह मना थोन हैड्रोजन भाहिएर हैं उन सेल मदी जातों औक्सीजन चा मदतीने राजसाइनीक अभिक्रिया के लिए जाते त्यानांतर 20 तयार होते हैं है या मदिल मोटारीला पावर मिरते नानी मीराई कार पूड़े सरकते त्यानांतर ही कार धूर नाही इतर पानी सोडते मंजे उत्सर्जित करते कि वह स्टीम बाहर पड़ेल संप बन्होंती तेवाहिकार एक रुपया दोन किलोमेटर प्रहांत चालेव एक केलो हैड्रोजन की किम्मत सुछाने प्रहारी शक्या दॉलर शेग्टा आहे थार्ची समरच्ना, लग्षिन कार्ची समरच्ना खिमा, the structure you can see in this figure. You will see that this is a fuel tank, hydrogen fuel tank. After that there is a battery pack-up, fuel filler, इतना है तंडा थाथ्टना ह्या तंडार भाउच्छा थाथ्ता ही त्यान अंतर इंटा त्यान अ गिए त्यान अ त्यान थे त्मला, प्रिक्रिक ट्रेक्शन मोटर इते सेंटर लाहे तेचाने दतला हाँ ट्रांस्मीशन जोड़ लेला है तेचाने रहा पावर को इलेक्ट्रोनिक कंट्रोलर रहे यह चांब्धे आनके एक एडिशनल बैटरी दिली आए घाडिला सुरू करना जाटी आनिधीजी डीसी दोरोबर थर्मल सिस्टम मझे कूलिंग करने साथी जी थर्मल सियोज ना लागेल ती सुद्धा समोर्च बाज़ो नीथे तुम्हाला बगाला मिदेल हाइड्रोजन फ्यल सेल क्यों हाइड्रोजन इंदन सेल चे कार्य कशे है अत्यन्त महत्व पुर्णा आपकार्य आता आप मजे रून प्रभार असले ला निगेटिव चार्ज असले ला रून धक्रूहन जलापन कैथोड असै मांटों और से यह통 अन्ही प्रकारच रचनेला ब्रेड सेंडविच ची मदे ताईल जसा आपन ब्रेड सेंडविच पाइटो ब्रेड सेंडविच मदे धनी कशे Außerdem ऑन दोन टर्मिनल्स हे ब्रेट चे तुकड़े आहे अचे आपन मानु या आणि तया मनला जो भाग आहे तहला आपन इलेक्ट्रोलाइट असा मनुशक्तो तो अत्य तो सोपी रचना या एडोजन फ्यल सेल ची आहे अकुरूती मदे तुम्ही बगाल कि सेंटर ला इथे हा भाग भागाथवाचा आहे इथे हाजो आट लाल रंगा ने दाखोलेला दिस इस कॉल्ड आजन एनोड और आजो पार्ट निडा रंगा चा याला मन्दा कैथोर्ड कैथोर्ड आनि एनोड आनोड ला सुद्दा इथे इंलेट डिलेला हाजो इनलेट हाँ आएडोजन चाहे आए तपकरी रंगाचे मोठे डॉट्स आये तेला प्रोटॉंस बनूए आनि हे प्रोटॉंस या मध्या मध्या इलेक्ट्रोलाइट मुदून कैथोर्ड कड़े जाती हां सेंटर साव बार्ट आए याए इलेक्ट्रोलाइट आए और तो प्लास्टिक पॉलिमर पासुन ब प्रोईट केले जातिल और तैचा मोई इलेक्ट्रिक मोटर जी आए थी फिराल लागेल तैचा कनेक्शन इते तुम्हाला दिसेल की कार चा भीलला देना तालेला है बाइ उजिंग बेल्ड राइव हादिस इस नथिंग बड़ बेल्ड राइव उडले ले जे इलेक्ट्रॉन साहे ते कैथोड मादे जातिल कैथोड मादे पाने आसोबत त्याची रियक्शन होईल कारण इते तुम्हाला दिसेल की कैथोड इस हाइविं अनादर इनलेट फॉर एस्टुओ साथी है इनलेट आहे जे इलेक्ट्रॉन साहे उनलेले काला रंगा चे आणि हाँ बाहर पड़ेल केवा तेला आपन वाटर मनुशक्तो हे सुदा बाहर पड़ेल तर कुठले पद्धत प्रदुशन हार्मफून गैसेस बाहर एक्जॉस्ट मदे वाताउना सोड़े जना नही आणि आशा पद्धत ने ही रचना इते कारे रहता है तुरुआ तिला काया होतो त सर्वा तिला टाकी तिल हाइड्रोजन वायू एका पाइप चासा आयने पॉजिटिव मंजेस अनोड टर्मिनल ला पूरोला जातो हाइड्रोजन वायू जोलंशिल आनि स्पोटक असले तेला साथोने साथी वापने तेनारी टाकी अत्यनत मजबूत असने अवशका है त जचान अंतर हवे तिल ऑक्सीजन दुसर्या पाइप मधून निगेटिव मंजेस कैथोड टर्मिनल ला पूरोण आते तो पॉजिटिव टर्मिनल मंजेस अनोड हाँ प्लाटिनम पासून या पधारता पासून बनेलो आसतो जला एक मोल लेवन धातु उत्प्रेरक असम भ एलेक्ट्रोन मदे भागल लीघन अनोड हाँ अनोडेर्ब लाटोन ला पॉजिटीयों चार्ज असलै प्लाटोर्या प्लासून ऻ्लीविश्टिक ची प्लासून अ या पाठ्व गात या प्लार की। फक्तौ प्रोट्रोन जाऊ शकतार इलेक्ट्रोन भाइर जाऊ शकतारπο हुँशकतार आयद्फ दर्मेन लिज्ञ और में बाया सर्केट बंदू वही लाइश शुरुआत होते लेक्ट्रोन जय आएक ते बाया है नोजलन वही wala प्रोटोन और इलेक्टोन हवे तिल ऑक्सिजन सरासाइनिक अभ्यक्रेम में दे पुन्ना एकत्र होतात जामरे पाणी तयार होते पुड़े पाणी एक्जॉस्ट पाइट मुदून पाणी ची वाफ क्यों वाफे चा रूपात वाता होना सोल ले जाते या प्रकार चा इंद्यन सेल ला PEM मनतात मंज़ेश पॉलीमर एक्स्चेंज मेंब्रेन क्यों प्रोटोन एक्स्चांज मेंब्रेन क्यों प्रोटोन एक्स्चांज मेंब्रेन करन या पॉलीमर चा जाड़ी मदून प्रोटोन ची देवान गेवान के लिए जाते जो परंत हाइ पुरोठा आहे तो परंत इंदन सेल्चे कारे चालू राईल हवे नेमी भरपूर ऑक्सीजन असले ने टाकी मदे किती हैड्रोजन आहे या एक में वर्यादीत घटका कड़े लक्षे देने महतोपुर्ण आहे हाईडोजन पावर्ज असरवात मुठा फाइदा मजे ते हरी दुरूव वाई उससरजन कमी करतात हाईडोजन कार मदे लागन हलनारे भाग नसले मुडे ने इंदन सेल्चे अधिक विश्वा सार आणी कारेशन मसतत या कार मदे आउग्या पास मिंटा था इंदन भरता है य इंदन किती शक्ति चालिया है इंदनाची शक्ति गुर्वत्विय उर्जे चा घनत्वे ने बोजली जाते उधार नार्थ डिजल में दे गुरुत्वा करशन उर्जा घनत्व मंजे 25 millijoule पर केज आए तो नैसर की क्वाईव साथी गुरुत्विय उर्जा घनत्व पंचाओ 20 millijoule पर केजी आए अशा परिस्तित हाइड्रोजन सा परिणाम इंदन उर्जेल ची चांगली कारेक्षमता निर्मान करतो कारण हाइड्रोजन प्रती पाउन इंदन जास्त उर्जा निर्मान करते तर हाइड्रोजन कार साथी सद्य कुंती आवाने है या तंतर द्याना मदिल सरवात मोठा आवान मंजे तैची उत्पादन थोड़े महागा है ये प्रामुक्याने उत्प्रेरक कीमा उत्प्रेरक कराण साथी अवश्यक असलेला प्लाटिनम सारक्या दूर्मिल पदार ता किम्ती मने जालेले आए राण वहाना साथी सद्य कर्मता डा ये पेट्री पंप आसतर डिजल पंप आसतर अपले आजन सुरूवात वई ची आए राण व्याग्ष्या अश्यक्रा परिस्तिति जमां इन्दन टाकी मद्य पूरण पने भरले जाते तेमां वहां चालो तान आपगाता सा धोका आस तो त्यामुल हे इंदन बरी टाकी बरीच मजबूत असने बन इंदनाजी टाकी बरीच मजबूस पने बनवावी लागेल त्यामुल या वानाची किम्मती वाडते आहे हैडोजन कार आता अनेक देशा मदी उपलबदा आहे ही भारता आयात के लिए ज कर विशे आपन ही माहती जानून गेत लिया है थैंक यू